हाल ही में इमाचल प्रदेश के सम्मानिय मुख्य मत्री सुखविंदर सिंग सुखुजु का जो संबोधन हुआ है आपदा को लेकर जिस तरीके से उन्होंने टिपनी की है आपने भाशन में जो चीजें कही है कि केंदर का हमें से योग नहीं मिल रहा है जो कत्ती करोड क्या वो सपस्त करेंगे जो कत्ती करोड आया है वो किसकी मदद से उन्हें मिला है क्या वो राशी केंदर की नहीं थी अगर वो नहीं दे सकते तो तत्थों सहीत भार्टियत्ता पार्टी इसको इन तत्थेओं को देने के लिए तयार है और दुरुभाग्य तो ये है कि मंडी के साथ दस महीनों में जो बेदभाव चल रहा था उसको उठाने में इनकी पार्टी की अदेक्षा और हमारी लोकसभा की संसत प्रतिवा सिंग वहां मौन बनके रही और वो मुर्ती बनके रहे गई मंडी की चाहे हम बात करें चाहे हमारा सेटलमेंट ओफिस था जो मंडी में खुला था उसको उन्होंने बंद करने पर उन्होंने कोई मांग जनता के सामने नहीं रखी सब्सक्राइब कोई बात नहीं की शिपधान वहीं का वहीं खड़ा है जो मंडी में टुरिस्ट को प्रेटकों को खेंचने के लिए एक मतोकांक्षी परियोजना जैराम ठाकुर जी के नित्तों में यहां चल रही थी वह वहीं का वहीं खड़ा है और कभी कभी प्रतिवासीं जी के यह ब्यान आ जाते हैं कि अटल टनल का जूटा श्रेय लेने के लिए ब्यानवाजी कभी करती हैं यह सब को मालूम है कि इस की तनल के कारण अजारों की संख्या में गाड़ी यह जाती है तो वह मोदी जी की देन है और प्रतिवासीं को जो चार साल तो कहीं नजर नहीं आई महिलाओं का जो चार हजार क्रोड़ रुपे जो आज तक बनता है बंदर सांवर्पे के हिसाब से वह यह खुद महिला है इनको महिलाओं का धर तो समझना चाहिए इसके बारे में इनी की पार्टी की सरकार है और मैं यह दावत से कह सकता हूं कि जो इनका पिछला कारे कलाप रहा है जिस तरीके से यह मांगों के प्रती जंता की जो हको हकूक है जिस तरीके से लोगों को बिलने चाहिए उसको उप्पे मंडी की जंता प्रतिवा सिंग को यहां से हरा के अपनी इदम लेगी